तो आपके इस तरीके से एक image enhancer website create करकर money make कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊँगा, तो guys मैंने एक image enhance website create की हैं, जो कि आपको यहाँ पर दिखाए दे रही हैं, अगर आपको image enhance website के बारे में नहीं पता हैं, तो मैं आपको बता दूँ, image enhance website basically low quality images को high quality, यह HD quality images में change करता है, और website यहाँ पर मैंने बीना coding के knowledge create की हैं, जो कि आप भी create कर सकते हैं, and guys अच्छी बात यहाँ पर यहाँ पर है, website fully functional है, मैं इस यहाँ पर website अच्छे से work करती है, मैं आपको यहाँ पर इसका function करके दिखाता हूँ, मैं इस दिखाता हूँ, website यह पर work कर र यहाँ पर मैंने एक image को open कर लिया है, website यहाँ पर work करेगी, and यहाँ पर आपको enhance image बना करते देगी, तो यहाँ पर आप इस image को देख सकते हैं, और इस image को देख सकते हैं, दोनों के अंदर आपको फर्क दिखाई दे रहा हूँ, and यहाँ पर आपको download का button मिलता है, जिसके मा आपको बताने वालों, तो इस step की website को create करने के लिए सबसे पहले आपको Google के उपर आना है, and यहाँ पर आपको इस website को open कर लेना है, जिसके नाम है pixart.io, website का link आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगा, तो make sure आप हमारे telegram channel को भी join कर ले, अब आपको इस website के ऊपर अपने account करना है, तो account create करने के लिए आपको इहाँ पर आना है, sign in इसको पकलिक करना है, basic information को fill करना है, और इस website के ऊपर, आप account create हो जाएगा, and दोस्तों, जैसी आप account इहाँ पर create होगा, तो आपके सामने कुछ उसपका का interface हैगा, and यहाँ पर आपको आपकी API की मिल जाएगी, जो बहुत ही जदे important है, website create करने के लिए, जैसे आप account इहाँ पर create होगा, यह वाल interface आएगा, अब आपको इहाँ पर आना है, my apps इसको पकलिक करना है, यहाँ पर आपको आपकी API की मिल जाएगी, इसको आपको copy करना है, अब अगेन आपको जाना गूगल को पर, and यहाँ पर आपको टाइ करेंगे, तो आपको सामने न्यूपेज आएगा, API reference इसको पकलिक करना है, यहाँ पर आपको photo enhancement इसको option दिखाय देगा, तो आपको इसको पकलिक करना है, अब आपके सामने new page आजाएगा, अब आपको यहाँ पर आना है, 3. इसको पकलिक करना है, यहाँ से आपको Java को copy and paste कर दूँगा, अब आपको यहां पर आना है, यहां से आपको अपना code जो की आपना पर दिखा दे रहा है, उसको आपको copy कर लेना है, अब next step में आपको हमारे telegram चल पर जाना है, वहां पर मैंने एक prompt code type कर रखा है, आपको उस prompt को copy कर लेना है, उसके बाद आपको notepad को प पर जा सकते हैं, पहले आपको यहां पर अपना जो भी आपने यहां से अपना अभी code copy किया था, उसको आपको यहां पर इस तरीके से copy and paste करना है, और just उसी के नीचे आपको यहां पर prompt को copy and paste करना है, जो की मेरे telegram चनल पर आपको मिल जाएगी, तो make sure आप मेरे telegram चनल को भ या फिर आप group के उपर विचा सकते हैं, तोनों में से किसी भी website को उपर जाना है, यहां पर आपको अपनी prompt को copy and paste करना है, यहां पर मैं आपको test करकर भी दिखाऊंगा, कि group बढ़िया है या deep seek बढ़िया है, किसके मदम से आप यहां पर best results प्राप कर सकते हैं, उसका comparison मैं आपको करके दिखाऊंगा, तो पहले मैं deep seek के उपर जाऊंगा, start now इसके उपर कर दूँगा, अब आपके सामने message का option नज़र आएगा, यहां पर आप तो अपनी complete prompt को copy and paste करना है, तो यहां पर आपको send का option दिखाए देगा, इसके उपर कर देना है, अब deep seek यहां पर अपन इसके बाद यहां पर group भी work करना start कर देगा, thinking करना start कर देगा, और कुछी seconds में आपके सामने result देदेगा, तो दोनों यहां पर अपने-पने work कर रहे हैं, यहां पर deep seek ने work भी करना start कर दिया है, code भी generate करना start कर दिया है, and group अभी यहां पर thinking कर रहा है, और कुछी seconds में हमें पर जल्ट तही देगा, एंद देखने वाली बात यह रहे कि दोनों में से कौन सा बहतरिन टूल है, आज आपको पता लग जाएगा, किस से आपको बहतरिन वेपसेट मिल सकती है, वो भी आपको पता लग जाएगा, दोनों का comparison बहो जाएगा, उसके बाद आप डिसाइड कर स सकते हैं, कि आपको group को यूज करना है, या DeepSic को यूज करना है, website या apps करेट करने के लिए, तो यहां पर है काफी समय ले रही और DeepSic न यहां पर to complete code भी बना दी है, जो की आपको यापको दिखाये दे रहे हैं, कुछ ही seconds यहां पर बीतेंगे और हमारे codes हमारे सामने आ जाएंगे जिसको हम अपनी website बनाने में use कर सकते हैं तो यहां पर इसने complete codes read कर दी है यहां पर आपको runhtml का option दिखाए देगा इसके मदम से आप यहां पर यहां पता लगा सकते हैं कि website आपकी यहां पर professional बनी है यह नहीं बनी है तो मैं इसको उपकलिक करूँगा runhtml इसको उपकलिक करूँगा और website हमारी यहां पर कुछ इस परकास से दिखाए देगी तो इस परकास से हमारी website का code मिस यहां पर हमारी basic website का code जनरेट हो चुका है अब मैं यहां पर group के result भी चेक करने वाला हूँ और देखने वाला हूँ गुरुक से मेरी कैसी website बनेगी तो मैं गुरुक को पर जाओँगा तो अभी यहां पर यह थिंक कर रहा है अभी इसके अंदर time लगेगा को जनरेट होने के लिए थोड़ा सा हमें यहां पर वेटी करना पड़ेगा तभी हमें यहां पर पता लगेगा कैसे को जनरेट करता है कि results यहां पर बैस्ट मिलते हैं यह नहीं मिलते हैं तो यहां तो इसने 100 seconds से भी ज़दा कर time ले लिया है पर results अभी भी हमारे सामने नहीं है जबकि DeepSick ने हमें यहां पर पूरा results भी दे दिया है और साथ में यहां पर इसने हमें instruction में दे दिया है कैसे हमें इन codes को use करना है तो इक बर मैं गुरूक का wait कर लेता हूँ उसके बाद कैसे website बनाना है और कुछ seconds का time और जाएगा तो complete codes आपके यहां पर create हो जाएगे जब complete codes आप यहां पर create होँगे जब उसके बाद हम यहां पर यहीं चेक करेंगे कैसी website यहां पर बनती है तो भाई इसने complete code यहां पर बना दिया जो कि आपको यहां पर दिखाई दे रहा है अब मैं यहां पर इसके result चेक कर लेता हूँ तो यहां पर आपको preview का option दिखाए देगा तो मैं इसको पकलिक करूँगा तो इसने भी यहां पर इस type की website create की है अब मैं दोनों website की working यहां पर चेक करने वाला हूँ तो पहले मैं deep secure पर जाऊँगा यहां पर run html इसको पकलिक करूँगा choose file इसको पकलिक करूँगा यहां पर अपनी image को upload करूँगा जो कि मैंने यहां पर कर दिया है अब चेक करते हैं क्या यहां पर हमारे result आता है यहां पर हमारे result आ रहा है और download का option दिखर आ रहा है इसका मतलब क्या है गुरुक से आपके best codes नहीं बनते है अगर आप गुरुक का यूज करते हैं तो website आपके fail हो जाएगी तो इस case में आपको deep secure use करना है ताकि आपके codes अच्छे बने और आप यहां पर एक professional website करीट कर सकें अब मैं यहां पर आऊँगा यहां से अपने code को copy कर लो next step में आपको जाना है blogger के उपर यहां पर आपको अपनी एक new website करीट करना है उस case में आपको यहां पर आना है new blog इसको पकलिक करना है website का name दे देना है जैसे कि मैं आप देता हूँ photo and handset इस परकार से मैंने यहां पर इसका name दे दी है then next इसको पकलिक करना है web address डालना है तो यहां पर मैं photo and handset इस परकार से नाम दे दिता हूँ और चेक करता हूँ क्या available है या नहीं तो यहां पर दो ड्रालड देता हूं यहां पर यह available है अब मैं save इसको पकलिक कर दूँगा and मेरी यहाँ पर website बनकर ready हो चुकी है अब इसके बाद आपको जाना है themes के उपर then इसके बाद आपको यहाँ पर यह option नजला रहोगा आपको इसको पकलिक करना है and switch to first generation इसको पकलिक कर देना है then switch without backup इसको पकलिक कर देना है अब आपके सामने edit HTML आजाएगा अब आपको इसको पकलिक करना है and जो code मैंने यहाँ से copy किया था इसको आपको यहाँ पर copy and paste कर देना है तो यहाँ पर मैं complete इसको copy करूँगा and इससे मैं यहाँ पर क्या कर दूँगा इसको replace कर दूँगा then यहाँ पर आपको save का option ज़र आएगा आपको इसको पकलिक करना है and code आपके यहाँ पर save हो चुकी है अब आपको view block इसको पकलिक करना है and website हमारी यहाँ पर इस प्रकास से बनकर ready हो चुकी है अब मैं check करूँगा website यहाँ पर working है या नहीं है तो मैं choose file इसको पकलिक करूँगा again image को upload करूँगा image हमारी यहाँ पर upload हो चुकी है and कुछ second के time लेगी और यहाँ पर इसका result भी आपको दिखाय दे रहा है अब download इसको पकलिक करना है और image आपकी download हो जाएगी अब आपको अपनी website को कैसे monetize करना है मैं आपको बताने वाला हूँ तो website को monetize करने के लिए हम यहाँ पर use करने वाले है add star का add star आप basically की add net रोक है जिसके मदब से आप अपनी website को monetize कर सकते है only आपको यहाँ पर आना है want to click it website का जो आपका web address है उसको आपको copy करना है यहाँ पर copy and paste कर देना है website की category को चूज कर लेना है और यहां से आपको अपनी कोई भी एक add unit जैसे मैं बैनर इसको चूज कर लेता हूँ then add इसको पर है कर देना है कोई से यह एक बैनर आपका चूज करना है यहां पर अप्रूब हो जाएगी, तो इसके बाद आपको अपना add unit generate करना है, तो इस case में आपको अपनी website को पकलिक करना है, get code इसको पकलिक करना है, code को copy करना है, अगेन आपको यहां पर आना है, edit html इसको पकलिक करना है, बोटम में जाना है, यहां पर आपको body का option नजर तो आपको पोडी की option को find करना है, script इसको पकलिक करना है, then enter मानना है, यहाँ पर आपको अपनी code को copy and paste करना है, save इसको पकलिक करना है, अब आपकी website के अंदर आपके codes add हो चुके हैं, okay, अब मैं यहाँ पर इसको refresh करूँगा, and यहाँ पर आपकी add भी दिखाए देगी, okay, अब last time में आपको अगरना है, आपको अपनी website को promote करना है, and promote करने के लिए आप यहाँ पर social media या free traffic को use कर सकते हैं, simply आपको उमारे चनल को पर जाना है, playlist इसको पकलिक करना है, free traffic की आपको बहुत सरी playlist मिल जाएगी, उसके ऊपर आपको अपनी website को promote करना है, आपकी website पर traffic आ maximum traffic लेका हैंगे, definitely आप यहाँ पर तगड़ी earning कर सकते हैं, I hope आपको आज की वीडियो पसंद है होगी, कैसे आपको एक image enhancer website करीट करना है, वो भी आपको समझा होगा, अगर आपको आज की वीडियो चलेगी है, तो मैं आपसे यहाँ रिक्वेस्ट करूँगा, कि आप अमर